YouTube पे मुझे काम करते हुए एक साल से ज़्यादा हो गया है और इस एक साल से ज़्यादा में जो मैंने टोटल काम किया है वो मोबाइल फ़ोन पे ही किया है, यानी कि शूटिंग, एडिटिंग, अपलोडिंग सब कुछ मोबाइल फ़ोन से किया है। तो इसमें जो एक क्वेश्चन हमेशा मेरे सामने रहता था कि कौन सी Best video editing apps हैं जिनसे आप मोबाइल फ़ोन पे प्रोफेशनल तरीके से वीडियोज़ एडिट कर सकते हैं, और जो शुरू में जो एडिटिंग शुरू करना चाहते हैं, जिनको एडिटिंग का कुछ भी नहीं पता होता, उनके लिए भी एट the same time वो वाली ऐप्स ईजी रहती हूँ। तो मैंने KineMaster, V N video editor, PowerDirector, CapCut, InShot, बहुत सारी ऐप्स को ट्राई किया और उसके बाद दो ऐसी ऐप्स हैं जो मेरे जहन में आती हैं कि ट्वेंटी ट्वेंटी थ्री में अगर आप वीडियो एडिटिंग स्टार्ट करना चाहते हैं और प्रोफेशनल वीडियो एडिटिंग चाहते हैं और अगर आपको एडिटिंग का कुछ भी नहीं आता, तो ये वाली दो ऐप्स आपके लिए वीडियो एडिटिंग को ईजी बना सकती हैं और आपकी वीडियोस को काफ़ी प्रोफेशनल लुक देने के लिए इस पे एडिटिंग आपके लिए एनफ रहती है। पहली ऐप डेफिनेटली काइनमास्टर है, जो कि जब मैंने यूट्यूब पे काम करना स्टार्ट किया तो उसको यूज़ करता था। पाँच से छः महीने, सात महीने मैंने उस ऐप को यूज़ किया। काइनमास्टर में आपको बेसिक सारे टूल्स देखने को मिल जाते हैं। टेन एटी पी पे आप वीडियोस को एक्सपोर्ट कर सकते हैं, विदाउट वाटरमार्क और विदाउट लोगो वाले मोड भी गूगल पे अवेलेबल होते हैं, आप डाउनलोड कर सकते हैं अपने मोबाइल फ़ोन का एंड्रॉयड वर्जन देख के। और उसके अलावा किसी किस्म के इंटरनेट कनेक्शन की ज़रूरत नहीं होती जब आप वीडियोज़ एडिटिंग कर रहे होते हैं। उसके अलावा लैंडस्केप मोड में एडिटिंग मोबाइल फ़ोन की छोटी स्क्रीन होती है तो काफ़ी इजी रहती है। और बेसिक अगर आपको काइनमास्टर पे वीडियो एडिटिंग करते हैं और कहीं पे कोई प्रॉब्लम आ जाती है तो यूट्यूब पे काइनमास्टर video editing tutorial की काफ़ी वीडियोस अवेलेबल हैं, आपको आसानी से गाइडेंस देखने को मिल सकती है। तो बेसिक लेवल पे एडिटिंग के लिए काइनमास्टर अच्छी ऐप है, लेकिन अगर आप अपनी वीडियोज़ को काफ़ी प्रोफेशनल लुक देना चाहते हैं और नए जो टूल्स आ चुके हैं, ओवरलेज हैं, साउंड इफेक्ट्स हैं, उन चीज़ों को यूज़ करना चाहते हैं, अपनी वीडियोस को मोबाइल फ़ोन से ही ऐसे बनाना चाहते हैं कि जैसे डी एस एल आर पे शूट हुई हैं और किसी महंगे पी सी पे एडिट हुई हैं, तो उसके लिए ये वाली दूसरी ऐप ऐसी है जिसको मैंने दो से तीन महीने पहले स्टार्ट करना यूज़ कर दिया है
ठीक है, समझ गया।
यूज़ करना स्टार्ट कर दिया है। तो खैर लाइट भी चली गई है। आपको अपने Instagram का और Tiktok चैनल का हैंडल दे देता हूँ, यहाँ से आप चेकआउट कर सकते हैं। मैं शॉर्ट्स भी बनाता हूँ, एडिट करता हूँ, अपलोड करता हूँ इसी मोबाइल फ़ोन से और इसी ऐप से, कैपकट। कैपकट ऐसी ऐप है जिसमें आप फोर के पे एक तो वीडियो को एक्सपोर्ट कर सकते हैं, हालांकि उसकी ज़रूरत नहीं है, टेन एटी पी एनफ रहती है, लेकिन फिर भी एक ऑप्शन अवेलेबल है। इस पर किसी किस्म का वाटरमार्क या लोगो देखने को नहीं मिलता, आप प्ले स्टोर से ही डाउनलोड करते हैं और सेटिंग में आके आप सिर्फ एंडिंग को ऑफ कर दें तो किसी किस्म का वाटरमार्क या लोगो नहीं आएगा। सारे प्रोफेशनल टूल्स, साउंड इफेक्ट्स सब कुछ इसमें बिल्ट इन देखने को मिल जाता है, आपको इंटरनेट से मज़ीद डाउनलोड नहीं करना पड़ता। लेकिन मसला यह है कि आपको वीडियो एडिटिंग करते हुए इस ऐप पे डाटा कनेक्शन को या फिर वाईफाई को ऑन रखना पड़ता है, तभी ही आप बिल्ट इन टूल्स को एक्सेस कर सकते हैं। काफ़ी ईजी है, इंटरफेस काफ़ी अच्छा है और स्पेशली शॉर्ट्स को एडिट करते टाइम आपको काफ़ी ईजी रहता है। इनफैक्ट ये वाली जो वीडियो है इसको भी मैं कैपकट पे ही एडिट करूँगा। और वैसे मैंने एक टोटल प्रोसेस बताया है कि जिसमें आप टोटल मोबाइल एडिटिंग, शूटिंग से लेके एडिटिंग से लेके अपलोडिंग तक सब कुछ ट्वेंटी ट्वेंटी थ्री में मोबाइल फ़ोन पे कैसे कर सकते हैं, जैसे मैं करता हूँ उसके ऊपर सेपरेट वीडियो बना रखी है।
यहाँ पे क्लिक करके देख सकते हैं। डिस्क्रिप्शन में भी उस वीडियो का लिंक आपको प्रोवाइड कर दूंगा। आपकी कौन सी दो फेवरेट video editing apps हैं कमेंट्स में बता सकते हैं और साथ ही उनकी रीज़न भी बतानी है। Thank you very much, good bye.